मणिपुर में महिलाओं पर हो रहे अत्याचार और दरिंदगी के वीडियो सामने आने के बाद जिले में भी आक्रोश देखा जा रहा है। मंगलवार को शहर में नागरिकों ने मौन प्रदर्शन कर अपनी नाराजगी दर्ज कराई है।
बड़ी संख्या में कलेक्ट्रेट पहुंचे शहर के नागरिकों ने राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि मणिपुर के कुर्की जनजाति की तीन महिलाओं को निर्वस्त्र कर उनके साथ शारीरिक यौन उत्पीड़न के साथ ही महिला को बचाने का प्रयास कर रहे उन्नीस वर्षीय भाई और पिता की हत्या कर दी गई। इस अमानवीय कृत्य का वीडियो सामने आने के बाद समूचा समाज अपने आप को शर्मसार महसूस कर रहा है। शहर के नागरिक इस कृत्य की निंदा करते हुए राज्य की मशीनरी की चुप्पी और उदासीनता दर्ज करता है। Bureau report Khargone.
महोदय, इस घड़ी में हम दुखद स्थिति में हमारे मणिपुर
ढिलिया बोले दो शब्द।
हम बेहाल असमंजस स्थिति में है कि हमारे भारत में जहाँ नारियों का इतना सम्मान किया जाता है, इतना आदर से पूजा, पूजा जाता है, यहाँ पर किस तरह से बर्बरता नारियों के साथ में हो रही है, किस प्रकार से उनसे छेड़खानी किया जा रहा है, ये दृश्य देखकर हमारे मन बहुत विध्वनित हो चुके हैं कि बिल्कुल ही निर्दयतापूर्ण नारियों का साथ में छेड़खानी किया जा रहा है, जो हमारे लिए बहुत असहनीय है।
क्या है ये पहलवान?
हमारे देश की सरकार को इस बदले में सचेत होकर हमें यह समझ देना चाहिए कि किस स्थिति में हम लोग जी रहे हैं, हमें कैसा करना चाहिए, कैसी हालत में रहना चाहिए, या हमारी नारियों का यहाँ पर सम्मान होना चाहिए। हर नारी, हम मांग कर रहे हैं कि नारी के साथ में इंसाफ किया जाए, नारी का सम्मान किया जाए।
अपराधियों को,
जो मणिपुर में हो रहा है इसके तरफ सरकार ध्यान दे, विशेष रूप से वहाँ जो भी भारत सभी नारियों के लिए भारत में जो भी हो रहा है इसके प्रति सरकार सचेत रहे।
अपराधियों को, अपराधियों
मेरा यही अपराधियों को दंड दिया जाए, जो इस तरह से कर, करते हैं उन्हें इस तरह से अवगत कराए कि तुम कितने जघन्य अपराध करते हैं, इसका पनिशमेंट उन्हें मिलना चाहिए।
अपराधियों को दंड दिया जाए।
श्रीमती जनाबी चंद्र।
हम लोगों ने प्रशासन से और प्रशासन के साथ सभी जनता से भी हमारा सबसे अनुरोध है कि मणिपुर में जो महिलाओं के साथ जो उनको प्रताड़ित किया गया, उनके साथ जो दुर्व्यवहार किया गया निर्वस्त्र करके, ये बहुत बुरी बात है। इसकी हम कड़ी आलोचना करते हैं। सारी महिलाओं के लिए ये एक दुख दुख भरी बात है। परिवार में सभी महिलाएं, सभी के घर में महिलाएं, फिर उसके बाद महिलाओं के साथ ही इस तरह का व्यवहार, ये बहुत गलत है। मणिपुर में इतनी दुर्घटनाएं हो रही है जिनकी वजह से जो आक्रोश है वो महिलाओं पर क्यों निकाला जा रहा है। इसके लिए प्रशासन जागृत हो और जो भी इसका आरोपी है, जितने भी हैं, जो भी हैं, उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि और भी बाद में कभी किसी महिलाओं के साथ में इस तरह का दुर्व्यवहार नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल गलत है, इसी की हम आलोचना करते हैं और इसी संबंध में हम लोग आ, कलेक्टर सर को ये प्रतिवेदन हमने दिया है।
कि इसको प्रशासन को जागृत किया जाए। क्या प्रशासन सो रहा है इस बात को लेके? जो महिलाओं के ऊपर इतना अत्याचार हो रहा फिर भी कुछ नहीं बोल रहा है, फिर भी कहीं से कोई प्रशासन की तरफ से कोई सहयोग नहीं हो रहा, ये क्यों? तो इसीलिए आज गांव गांव, शहर शहर, जिला जिला सभी लोग जागृत हो चुके हैं, सिर्फ प्रशासन सो रहा है क्या? तो यही मेरा अनुरोध है कि प्रशासन जागे और इन, इस महिलाओं के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ है उसके आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। बस इतना ही मेरा अनुरोध है। मैं श्रीमती शांता हिरवे हूँ, मैं पेंशनर भी हूँ और साथ में मैं चर्च से जुड़ी हुई हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।